अयोध्या में बन रहे राम मंदिर के 500 साल के संगहर्श पर एक फिल्म बन रही है 695 और इस फिल्म में रामरंद सागर में राम का चरत्र निभाने वाले अरोण गोविल भी हैं लेकिन जब उनसे पूछा गया कि आखरकार आपको ये चरत्र निभा कर कैसा लगा तो उन्होंने बताया कि इस चरत्र के लिए पहले उन्हीं रिजेक्ट कर दिया गया था क्या है इस चरत्र को निभाने की पूरी कहानी आईए सुनते हैं उन्ही से ये अच्टिन्ड था इस ये कि मैं रामरान सागर साथ के साथ पेले भी काम कर रहा था था रवाय जब एक फिल्म भी की थी और एक सिर्ट के अधा है विक्रम अवेदार विराइट एक विक्रम आप अच्टिन्ड था ये जब ये पता लगा कि रमायन बना रहे हैं तो मेरे बंच में ये आया था कि मैं भगवान राम का चरितर करो तो मैं चला गया उनके बास मैं एका मुझे बगवान राम का चरितर करना है तो चोटा पता चश्मा लगा ज़ा ज़िए विक्वल ऐसी ऐसे मुझे देखा कि अधिवान पर से लिखिए जब समय आयेगा तब पता है कि आप समय आया उन्होंने मेरा अउडिशन किया और मुझे आउट्राइट प्रिजेट कर दिया गया आउट्राइट मुझे ये कहा गया कि तुम भारत का रोल कर लो लक्ष्मन का रोल कर लो य मैंने दिमाघ में डिमाग में मैं रोल नहीं करना मुझे रहामायण वे कोई ठी मुझे शीराम का रर्ना था जो मैंने उड्से कहा और मैंने यह कहा नंसे कि अगर मैं इस यॉग्य नहीं था जो ठीक रहे पोस्य कूए बड़ currently मैंने आई एख था ए तो फश्य के नहीं का पार पता नहीं किया हुआ, एक दिन उनने मुझे बुलाया, घर पर घुलाया और मुझे कहा कि हुजाबी में उनने कहा था था मैं उच्छी मुझाबी बोल नहीं पादू थे पोशिश करता हुआ कि अरुल साइडी से कमेड़ी है और डिसाइड किती कि तेरे वर्गा तेरे वर्गा राम नहीं मिलना अजया था मैं तो आपके बाद यहीं लेकर राया था आपने मुझे वापस बुला लिया है तो यह डिस्टेंड इसाइड उसके बाद जो भी कुछ हुआ है अचा उस समय माइट्रोची में काम करना भी कोई बहुत अच्छी बात नहीं बनी आते था मैं मैं वेरी बिजी इन फिल्म्स करता था मैं मैं अपना करियर नाइटी सेविल्ट में शुरू किया था और रामायन का पाइलेट बना 85 में 85 में इस बात का तंदादा था ही नहीं बिल्कुल भी तो मैंने का पता नहीं मेरे मन में आया है और मुझे अपनी आया है तो आई ट्वर्ट और मैंने ये कर लिए उसके बाद जो भी कुछ हुआ तांसे ये सुराओगा किसी इंसान के बारे में है अच्छी बाते जो है वो भी इस इंसान जो इसी बाते कहता है ये उसके मानसिक्ता को तरशाता है कि वो पॉजिटिविटी में बिलीव नहीं करता है उसको किसी तरह से निगेटिविटी पैदा करनी है अपने स्वार्थी रीजन्स के लिए ऐसे रोगों का आप कुछ नहीं कर सकते ऐसे रोग हमेशा से रहे हैं हमिशा रहेंगे क्यों इसलिए कि पॉजिटिविटीव के साथ निगेटिव होता ही होता है आप अलग नहीं कर सकते हो ये हमारे उपर है आज हमारे माता पिता होते हैं या हमारे बड़े होते हैं हम उन से अच्छी बाते ले या उनकी कम्जोरियां ले ये हमारे उ तो हम उन बातों को ना देखें या ना सोचें जो डिवेटेबल हैं